नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से होंगे और आप लोगों की तैयारी भी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। Pipe और टंकी यानी Pipe and Cistern आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। इसके पहले दोस्तों हम आप लोगों को टाइम एंड वर्क कराए थे। टाइम एंड वर्क में एलसीएम मेथड बताए थे। सेम दोस्तों मेथड जो टाइम एंड वर्क में लगा वही मेथड क्या होगा Pipe and Cistern में भी लगेगा। ठीक है, Pipe and Cistern आपके लिए बहुत ईजी है। अगर आप टाइम एंड वर्क इसके पहले पढ़े हैं तो एकदम आसान है, कुछ भी नहीं करना है, सेम वैसे ही सॉल्व करना है। ठीक है, पहले क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, छोटे क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है, कैसे उनको सॉल्व किया जाता है, आसान तरीका क्या होगा, शॉर्ट ट्रिक क्या होगा, सब तरीका बताएंगे। ठीक है, चलिए ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट। पहला क्वेश्चन है, अच्छे से देखना है, सभी स्टूडेंट प्रश्नों को अच्छे से देखेंगे, नोट जरूर करेंगे। ठीक है, पीडीएफ वगैरह आपको मिल जाएगी प्रॉपर। ठीक है, ऐप पे ध्यान दीजिए। क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, क्वेश्चन कह रहा है दो Pipe ए और बी एक टैंक को क्रमशः 20 मिनट और 30 मिनट में भर सकते हैं। यदि दोनों Pipe एक साथ खोल दिए जाए तो टैंक को भरने में समय लगेगा, यानी कितना समय लगेगा। ध्यान दीजिए, क्वेश्चन को कभी भी सॉल्व करिए, क्वेश्चन को पढ़ के समझने का प्रयास आप लोग जरूर करिए। देखिए दो Pipe है दोस्तों, ए और बी, एक टैंक को क्रमशः 20 मिनट और 30 मिनट में क्या है, भर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद कह रहे हैं यदि दोनों Pipe एक साथ खोल दिए जाए तो टैंक को भरने में समय लगेगा, कितना समय लगेगा। ज्यादा कुछ नहीं करना है, ध्यान दीजिए। देखिए कैसे सॉल्व करना है। जैसे टाइम एंड वर्क में हम आप लोगों को बताए थे समय और कार्य में, सेम वैसे ही पैटर्न है। दो हैं, एक है ए, दूसरा कौन है, बी। ए दोस्तों कितने में, 20 मिनट में। ध्यान दीजिए, ए कितने में, 20 मिनट में, बी कितने में दोस्तों, 30 मिनट में। 30 ही मिनट है, यहां देखिए लिखा हुआ है 30 मिनट में। ठीक है, भर सकता है। तो ज्यादा कुछ नहीं करना है, 20 और 30 का एलसीएम। अगर आप टाइम एंड वर्क दोस्तों पढ़े हैं तो आपके लिए क्वेश्चन आसान है। ठीक है, हाँ, 20 और 30 का एलसीएम क्या होगा दोस्तों, 30 का पहाड़ा पढ़ेंगे, 30 से कम 30 होगा नहीं क्योंकि 20 से कटेगा नहीं, 30 दूना के 60, 20 तिहाई 60, हाँ तो ये एलसीएम क्या हो जाएगा, 60 हो जाएगा। एलसीएम क्या हो जाएगा, 20 और 30 का एलसीएम 60 हो जाएगा। ठीक है, यानी मान लेंगे जो टंकी है दोस्तों उसकी जो क्षमता है, धारिता है, वो 60 लीटर की है। ये 20 मिनट में भर रहा है तो एक मिनट में कितना भरेगा, 60 को 20 से भाग करेंगे, 20 तिहाई 60, यानी कि एक मिनट में 3 लीटर भरेगा। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, एक मिनट में 3 लीटर भरेगा तभी 20 मिनट में क्या होगी, पूरी टंकी भर जाएगी, यानी 20 तिहाई 60 लीटर भर जाएगा। ये 30 मिनट में भर रहा है तो 60 को 30 से भाग करिए, 30 दूना के 60, यानी एक मिनट में ये 2 लीटर भरेगा, तभी क्या होगा, 30 मिनट में पूरी टंकी भर जाएगी। समझ रहे हैं ना, 30 दूना के 60, यानी जो इनका आ रहा है समय देखिएगा, समझने का प्रयास करिएगा। यहां पे अब आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, एक मिनट में ये 3 लीटर भर रहा है, ये एक मिनट में 2 लीटर भर रहा है। यहां पे कह रहे हैं यदि दोनों Pipe एक साथ खोल दिए जाए, जब एक साथ चलेंगे तो क्या होगा, ये प्लस 3 करेगा और ये प्लस क्या करेगा, 2 करेगा दूसरा वाला।
ए तीन लीटर भरेगा, बी दो लीटर भरेगा, ठीक है, समझिएगा आप सभी स्टूडेंट। तो अब आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, तो मिलके ये क्या होंगे, पांच लीटर प्लस करेंगे, भरेंगे कितने मिनट में दोस्तों, एक मिनट में। एक मिनट में क्या होगा दोस्तों, पांच लीटर भरेंगे और हमें भरना कितना है दोस्तों, साठ लीटर। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, समझने का प्रयास करिए, साठ लीटर भरना है, ध्यान दीजिएगा, साठ लीटर, एक मिनट में पांच लीटर, तो साठ लीटर भरने में कितना होगा बताइएगा। साठ को क्या करेंगे, पांच से भाग कर दीजिए, तो ध्यान दीजिएगा पांच बारह पच्चीस साठ, बारह मिनट में क्या होगा, टंकी फुल हो जाएगी। हाँ, बारह मिनट में क्या होगा, टंकी फुल हो जाएगी। अभी शॉर्ट ट्रिक बता रहे, थोड़ा सा समझिए, कुछ स्टूडेंट वीक हैं, उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे बहुत ही अच्छे तरीके से। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, साठ मिनट में क्या, सॉरी साठ लीटर है, पांच लीटर मिलके भर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा क्या हो रहा है, एक मिनट में कितना, पांच लीटर, तो साठ लीटर भरने में कितना लगेगा, साठ को पांच से भाग करिए, बारह मिनट में क्या हो जाएगा, टंकी फुल हो जाएगी। बारह मिनट आंसर होगा, ठीक है, बहुत अच्छे, सभी स्टूडेंट का आंसर आया है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। ध्यान दीजिए, इसके लिए एक शॉर्ट ट्रिक भी है, आप अगर इतना नहीं करना चाहते हैं, जब कभी भी ऐसे क्वेश्चन आए, दो Pipe या दो लोग किसी काम को या किसी टैंक को, ऐसे कभी भी क्वेश्चन आए कि 20 मिनट और 30 मिनट में भर सकते हैं, तो दोनों Pipe एक साथ कितने, देखिए दोनों Pipe एक साथ खोल दिए जाएं तो टैंक भरने में कितना समय लगेगा। टाइम एंड वर्क में जो बताए थे आप लोगों को मेथड क्या बताए थे, एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई, क्या बताए थे, मेथड का नाम क्या बताए थे, एक्स वाई बटा एक्स प्लस, ध्यान दीजिएगा एक्स प्लस वाई, ये शॉर्ट ट्रिक बताए थे। X की जगह पे क्या है दोस्तों, x की जगह 20 है और y की जगह क्या है, 30 है, तो 20 गुने 30 बटा में 20 प्लस 30, 20 प्लस 30 क्या होगा, 50 होगा। डायरेक्ट लिख रहे हैं, उम्मीद करते हैं आप लोग समझ रहे होंगे, ठीक है। कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं, जीरो से जीरो कैंसिल, पांच चौक को बीस, चार गुने तीन करेंगे तो क्या होगा, बारह मिनट। ये वाला तरीका आप लगाइए, ठीक है। यहां पे जब कभी भी दो दिया हो, ठीक है, दो लोगों का काम दिया हो या दो Pipe की बात कर रहा हो, ठीक है, और दो बोले दोनों मिलके, यहां पे बोले दोनों को एक साथ खोल दिया जाए या दो लोग हो, दोनों लोग मिलके काम को कितने दिन में करेंगे, इस टाइप का कभी भी क्वेश्चन है दो लोगों से संबंधित, तो एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई, ठीक है, यानी कि 20 गुने तीस बटा बीस प्लस तीस, बीस प्लस तीस डायरेक्ट पचास लिख दिए, ठीक है, कटा लीजिए, आंसर आ जाएगा, डायरेक्ट आंसर आएगा, ठीक है। बहुत अच्छे, वेरी गुड, उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं, अच्छी बात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा।
हाँ, ये क्वेश्चन देखिए, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, पढ़ने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन है, नल ए किसी भारी टंकी को 40 मिनट में तथा नल बी 60 घंटे में खाली कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, यदि दोनों नल एक साथ खोल दिए जाएं तो भरी टंकी कितने समय में खाली हो जाएगी। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन को आप सभी स्टूडेंट एक बार देखेंगे। यहाँ पे दो नल है दोस्तों, ए और बी। यहाँ पे कह रहे हैं नल ए किसी भरी टंकी को 40 घंटे में खाली, ध्यान दीजिएगा 40 घंटे में, तथा नल बी 60 घंटे में खाली कर सकते हैं। दोनों क्या कर रहे हैं, खाली करने का काम कर रहे हैं। और यहाँ पे बोल रहे हैं यदि दोनों नल एक साथ खोल दिए जाए तो भरी टंकी कितने घंटे में खाली हो जाएगी। सेम क्वेश्चन है, ज्यादा कुछ नहीं करना है। सेम क्वेश्चन है, ज्यादा कुछ नहीं करना है। दोनों क्या कर रही है, भारी टंकी को खाली करना है और दोनों खाली करने संबंधित है। ध्यान दीजिएगा, जो दोनों नल है खाली करने वाला ही नल है। तो एक है दोस्तों ए, दूसरा कौन है बी। ए दोस्तों कितने घंटे में, 40 घंटे में, और बी कितने घंटे में दोस्तों, 60 घंटे में। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, यहां पे देखिएगा खाली कर रहे हैं, अब ज्यादा कुछ नहीं करना है। यदि दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो आपको कुछ नहीं करना है, 40 और 60 का एलसीएम निकालना है। तो 60 तो एलसीएम होगा नहीं, बड़ा वाला संख्या दोनों में देखिए एलसीएम निकालने के लिए बड़ा वाला संख्या है ना 60, 60 होगा नहीं क्योंकि 40 से कटेगा नहीं, 60 दूना के 120, दो गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा 120, 40 से कटेगा, हाँ 40 से 120 होता है, तो 120 क्या हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा। यानी जो टंकी है दोस्तों मान लेंगे 120 लीटर की है, ये 40 घंटे में, ठीक है, घंटे बोले मिनट बोले कुछ भी बोले, भाग करना है तो चार तिहाई बारह, यानी कि ध्यान दीजिएगा 40 तिहाई 120, यानी कि ये तीन घंटे तीन लीटर प्रति घंटा भरेगा, तभी 40 घंटे में क्या होगा 120 लीटर। ये क्या हो जाएगा 60 दुना के 120, समझ रहे हैं, हाँ दो लीटर प्रति घंटा, तभी 60 घंटे में 120, यानी पूरी टंकी 60 घंटे में भरेगी। ये चीज क्लियर है आप सभी स्टूडेंट को, बहुत अच्छे, ध्यान दीजिएगा। दोनों क्या कर रहे हैं, दोनों क्या कर रहे हैं दोस्तों, खाली करने संबंधित है, ठीक है, कुछ नहीं करना है। ये तीन लीटर माइनस करेगा और ये कितना माइनस करेगा दोस्तों, दो लीटर माइनस करेगा। दोनों मिलके एक घंटे में कितना माइनस करेंगे दोस्तों बताइएगा सभी स्टूडेंट, पांच लीटर माइनस करेंगे, ठीक है। सभी स्टूडेंट अच्छे से समझने का प्रयास करिए। पांच लीटर क्या करेंगे, माइनस करेंगे। और हमें टंकी जो दिया है दोस्तों, हम लोगों के पास जो टंकी है वो 120 लीटर की है, और ये क्या है, एक घंटे में दोस्तों पांच लीटर माइनस कर रहा है, क्योंकि यहां बोल रहा है दोस्तों खाली कर सकते हैं, ये माइनस करने संबंधित है, तो कुछ नहीं करना है। 120 लीटर की टंकी को अगर पांच लीटर प्रति घंटे पानी उसमें से निकाला जाए तो कितने घंटे में खाली हो जाएगी बताइए, 120 बटा पांच, ठीक है, कुछ नहीं करना है, पांच से कटा लीजिए, पांच दुना के दस, पांच चौको बीस, आंसर आपका हो जाएगा 24 घंटे। हाँ, कितने घंटे में खाली हो जाएगी, 24 घंटे।
उम्मीद करते हैं आप लोग समझ भी रहे होंगे। ये तीन लीटर प्रति घंटा खाली कर रहा है, ये दो लीटर, दोनों जब यहाँ पे कह रहे हैं यदि दोनों नल एक साथ खोल दिया जाए, जब एक साथ खुलेंगे तो तीन ये खाली करेगा, दो ये, तो तीन दो मिलके क्या हो जाएंगे पांच, और टोटल टंकी की कितने लीटर की, 120 लीटर की है, और पांच बटा पांच से भाग कर देंगे 120 को, 120 बटा पांच यानी कि 24 घंटे। बहुत अच्छे, ध्यान दीजिए। इसके लिए भी आप चाहें तो शॉर्ट ट्रिक लगा सकते हैं, कुछ नहीं करना है। ये भी क्या है दोस्तों, दोनों क्या है यहाँ पे देखिए 40 घंटे में और ये क्या 60 घंटे में, क्या कर रहे हैं, खाली ही कर रहे हैं, दोनों को एक साथ खोलने की बात कर रहा है तो कुछ नहीं करना है। एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई, ये मेथड आप यहां पे भी लगा सकते हैं, ठीक है। एक्स की जगह क्या है 40 और वाई की जगह क्या है दोस्तों, वाई की जगह क्या है 60। हाँ, ए और बी दिया है, कोई दिक्कत नहीं है, एक्स की जगह 40 और वाई की जगह 60, तो आप इसको कर सकते हैं 40 गुने 60 बटा में 40 प्लस 60, एक्स प्लस वाई हम लिखे हैं, ठीक है, एक्स प्लस वाई लिखे हैं, इसका मतलब होगा 40 और 60 हम जोड़ देंगे डायरेक्ट 100, दो जीरो है, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, चार छह के चौबीस, आंसर क्या हो जाएगा 24 घंटा। आप लोगों को बहुत अच्छा भी लग रहा होगा क्योंकि इसके पहले आप लोग टाइम एंड वर्क पढ़े हैं, टाइम एंड वर्क पढ़े हैं तो ये चैप्टर आपके लिए बहुत आसान है, बहुत सिंपल है, ठीक है। चलिए कोई नहीं, आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। हाँ, ये क्वेश्चन देखिए तो सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तीसरा है, तीन नल क्रमशः 60 घंटे, 72 घंटे, 90 घंटे में किसी टंकी को भर सकते हैं, तो बताइए यदि तीनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने समय में भर जाएगी। अभी तक हम लोग क्या सॉल्व कर रहे थे, दो नल वाले प्रश्न, ठीक है, दो नल वाले। अब क्या आ गया, तीन नल, ठीक है। अब तीन नल है तो कुछ भी नहीं करना है, सेम मेथड लगाना है। तीन नल है, 60 घंटे, 72 घंटे और 90 घंटे में किसी टंकी को भर सकते हैं, और बोल रहे हैं तीनों को एक साथ खोल दिया जाए तो कितने घंटे में भरेगा। तो ज्यादा कुछ नहीं करना है, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे। पहला देखिए तीन नल है, एक पहला है, एक दूसरा है और एक तीसरा है, तीन नल है। पहला दोस्तों कितने घंटे में, 60 घंटे में, दूसरा कितने घंटे में, 72 घंटे में, और ये दोस्तों जो तीसरा है कितने घंटे में, 90 घंटे में। तो एलसीएम इसका क्या होगा, एलसीएम के लिए ज्यादा कुछ नहीं करते हैं, ध्यान दीजिएगा, जो बड़ा वाला संख्या है ना उसका गुना करेंगे। देखिए नब्बे, नब्बे होगा नहीं क्योंकि साठ बहत्तर से कटेगा, नौ दूना के अठारह, एक सौ अस्सी, साठ से कटेगा बहत्तर से नहीं, नौ सत्ताईस, दो सौ सत्तर नहीं कटेगा, ठीक है, नौ चौको छत्तीस, तीन सौ साठ कटेगा, सभी से कटेगा, तो एलसीएम क्या हो जाएगा 360, ठीक है। अब ध्यान दीजिए 360 लीटर की मान लेंगे टंकी है, ये 60 घंटे में भर रहा है तो एक घंटे में कितना भरेगा, 60 से भाग करेंगे, छह छह के छत्तीस, साठ गुने छह करेंगे 360 होगा, यानी कि एक घंटे में छह लीटर, तभी क्या होगा, साठ घंटे में पूरी टंकी फुल हो जाएगी। यहां समझिए, ये बहत्तर, तो ध्यान ध्यान दीजिए, सात पच्चे पैंतीस और दो पच्चे दस, समझ रहे हैं ना, एक घंटे में पांच लीटर। बहत्तर पच्चे क्या करेंगे, गुना करेंगे तो तीन सौ साठ आएगा, गुना करके देख सकते हैं, पांच दुना के दस, हासिल एक, पांच सत्ते पैंतीस, एक छत्तीस, ठीक है। समझिए सभी स्टूडेंट अच्छे से। यहाँ पे नौ चौको छत्तीस, ध्यान दीजिए, यानी कि चार लीटर प्रति घंटा, तभी क्या होगा, नब्बे घंटे में ये पूरा भरेगा, चार लीटर प्रति घंटा, समझ रहे हैं ना ये चीज। हाँ, अब देखिए कह रहा है यहाँ पे, तो कह रहा है तो बताइए यदि तीनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने समय में भर जाएगी। एक साथ जब खोला जाएगा तो क्या होगा, ये छह लीटर भरेगा प्रति घंटा, ये पांच लीटर भरेगा और ये चार लीटर भरेगा, यानी तीनों क्या होंगे, जुड़ जाएंगे जब एक साथ चलेंगे तो, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, छह प्लस पांच प्लस चार, छह पांच ग्यारह चार पंद्रह, यानी कि एक घंटे में क्या होंगे, तीनों पंद्रह लीटर भरेंगे, क्योंकि एक साथ चलने की ये बात कर रहा है, ध्यान दीजिएगा। तो क्या होंगे, एक घंटे में पंद्रह लीटर, ध्यान दीजिएगा, एक घंटे में क्या होगा दोस्तों, ये पंद्रह लीटर भरेंगे। हमें भरना क्या है, हमें ध्यान दीजिएगा 360 लीटर टंकी है, 360 लीटर की टंकी है, तो 360 को अगर हम 15 से भाग कर देंगे तो पता चल जाएगा कितने घंटे में भरेगा। बस कुछ नहीं करना है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं। पंद्रह दुना के तीस, पंद्रह चौको साठ, आंसर होगा चौबीस। हाँ, कितने समय में भरेगी टंकी, चौबीस घंटे। एलसीएम बस निकालना है, भाग करना है। हाँ, छह छह के छत्तीस, बहत्तर पच्चे तीन सौ साठ, नौ चौको छत्तीस, नब्बे चौको क्या होगा तीन सौ साठ, छह पांच ग्यारह चार पंद्रह, यानी कि ये घंटे में तीनों मिल के चलेंगे तो क्या होगा, ये घंटे में छह कर भर रहा है, ये पांच लीटर भर रहा है, ये चार लीटर भर रहा है, तो जुड़ जाएंगे, ये घंटे में पंद्रह लीटर भर रहा है, और हमें भरना है क्या है, तीन सौ साठ लीटर की टंकी को, तो तीन सौ साठ को पंद्रह से भाग कर दीजिए, आंसर आ जाएगा चौबीस घंटे में तीनों मिलके क्या होंगे, टंकी को फुल कर देंगे, ठीक है। बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ गए होंगे, क्योंकि सभी स्टूडेंट का आंसर आया है ट्वेंटी फोर आवर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अच्छे से देखिए, समझने का प्रयास करिए दोस्तों, समझ जाएंगे। और ऐसे ही प्रश्न हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं, ये भी ध्यान दीजिएगा। हाँ, सारे क्वेश्चन सेट पैटर्न के ही लिए हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, और सारे पूछे गए प्रश्न हैं, तो सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, नल ए किसी टंकी को छह घंटे में भर सकता है, जबकि नल बी भरी टंकी को आठ घंटे में खाली कर सकता है। यदि दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने घंटे में भर जाएगी?
यहाँ देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा अलग लेवल का है। क्वेश्चन में ये बोला है ना, ए किसी टंकी को छह घंटे में भर सकता है और यहाँ पे कह रहा है जबकि बी भरी टंकी को आठ घंटे में खाली कर सकता है। एक भरने वाला है और एक खाली करने वाला है, और बोल रहा है दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने घंटे में भर जाएगी। तो इसमें देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, इसमें आप शॉर्ट ट्रिक भी लगा सकते हैं, लेकिन ध्यान दीजिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, कैसे सॉल्व करना है हम आपको बता रहे हैं। ए देखिए क्या है दोस्तों, ए छह घंटे में भर सकता है, ध्यान दीजिए एक है ए छह घंटे में भर सकता है, दूसरा है बी क्या कर सकता है, यहां पे ध्यान दीजिएगा भरी टंकी को आठ घंटे में खाली कर सकता है, ये खाली कर रहा है और एक भर रहा है, यानी ये प्लस कर रहा है और ये माइनस कर रहा है। ध्यान दीजिएगा यहीं पे आपको समझने की जरूरत है, ये चीज समझिए। तो छह और आठ का एलसीएम, छह और आठ का एलसीएम, ध्यान दीजिएगा छह और आठ का एलसीएम, आठ तो होगा नहीं, आठ दूना के सोलह भी नहीं होगा क्योंकि छह से कटेगा नहीं, आठ त्रिके चौबीस, छह चौको चौबीस कट रहा है ना, यानी कि छह से कट रहा है चौबीस, तो एलसीएम आपका क्या हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। ठीक है, तो अब भाग करिए, चौबीस लीटर की टंकी है, यहां समझने का प्रयास करेंगे सभी स्टूडेंट, चौबीस लीटर की टंकी है, आप लोगों का आंसर आ रहा है, सही आ रहा है। चौबीस लीटर की टंकी है और ये छह घंटे में भर रहा है, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करें, तो एक घंटे में कितना भरेगा, चौबीस को छह से भाग करेंगे, छह चौको चौबीस, यानी कि एक घंटे में चार लीटर। तभी तो क्या होगा, छह घंटे में पूरी टंकी भरेगी। ये आठ घंटे में क्या कर सकता है, खाली करने वाला है, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट। चौबीस लीटर की टंकी है, आठ से भाग करिए, आठ तिरी के चौबीस, यानी कि एक घंटे में कितना करेगा खाली, माइनस कितना करेगा, तीन लीटर। ये देखिए ये क्या है, माइनस करेगा, तीन लीटर खाली करेगा, तभी क्या होगा, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, ये माइनस करेगा तीन लीटर, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, तभी आठ घंटे में क्या हो जाएगा, चौबीस लीटर की टंकी को पूरी खाली कर देगा। यहां समझ गए। अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, यहाँ पे फोर प्लस थ्री नहीं करना है, ध्यान दीजिए। यहां कह रहा है यदि दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए टंकी कितने घंटे में भर जाएगी, ज्यादा कुछ नहीं करना है, एक चार लीटर प्लस कर रहा है और एक तीन लीटर माइनस कर रहा है, तो रिजल्ट क्या आएगा एक घंटे का, बताइए आप सभी स्टूडेंट, रिजल्ट क्या आएगा। देखिए ये चार भर रहा है, ये तीन खाली कर रहा है, तो रिजल्ट आएगा प्लस वन, चार में से तीन घटाएंगे तो रिजल्ट क्या आएगा, प्लस वन, यानी कि एक घंटे में एक ही लीटर भरेगा, क्योंकि ये चार लीटर भर रहा है और ये तीन लीटर खाली कर रहा है, तो रिजल्ट क्या आएगा, एक लीटर प्लस होगा। और हमें भरना कितना है दोस्तों, चौबीस लीटर की टैंक है और एक घंटे में एक ही लीटर पानी प्लस हो रहा है, तो कितना घंटा लग जाएगा दोस्तों, चौबीस घंटे। आंसर क्या होगा, चौबीस घंटा। ठीक है, हाँ वेरी गुड।
हाँ, अभी इसके लिए भी एक शॉर्ट ट्रिक है, इसके लिए भी शॉर्ट ट्रिक है, ठीक है, ध्यान दीजिए। जब उम्मीद करते हैं ये तो समझ गए हैं क्योंकि सभी का आंसर आ रहा है, ठीक है। हाँ, यहाँ पे प्रश्न को देखिए, आप कभी भी प्रश्न को सॉल्व करिए तो समझने का प्रयास करिए, समझने का प्रयास करेंगे आंसर एकदम आपका सही आएगा, ठीक है। हाँ, अब देखिए हम आप लोगों को एक शॉर्ट ट्रिक बता रहे हैं इसके लिए, ठीक है। देखिए, जब कभी भी क्वेश्चन इस टाइप का आए, ठीक है, और एक दोस्तों भरने का बात करें और दूसरा दोस्तों खाली करने का बात करें, ठीक है, एक भरने का बात करें और दूसरा खाली करने का बात करें, तो इसके लिए क्या करेंगे आप, ज्यादा कुछ नहीं कर रहे हैं, ध्यान दीजिए, और बोले लास्ट में कि दोनों को एक साथ खोल दिया जाए, ठीक है, दोनों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने घंटे में भरेगी, तो इसके लिए क्या करना किया जाता है, एक्स वाई बटा एक्स डिफरेंस वाई। डिफरेंस का मतलब दोनों का अंतर, कहने का मतलब है, शॉर्ट ट्रिक नोट करिएगा, एक्स वाई बटा एक्स डिफरेंस वाई। देखिए एक्स की जगह पे क्या होगा दोस्तों, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, एक्स की जगह छह घंटे और वाई की जगह आठ घंटे, ठीक है। हाँ, अब देखिए यहां पे कंफ्यूज नहीं होना है, एक्स वाई है यानी कि छह गुने आठ बटा में एक्स डिफरेंस वाई, मतलब कि दोनों का अंतर। डिफरेंस का मतलब क्या होता है, अंतर होता है, और अंतर का मतलब यह होता है कि बड़े संख्या में से छोटे संख्या को घटाना। कहने का मतलब है छह और आठ का अंतर, मतलब इसका मतलब ये आप कह सकते हैं आठ माइनस छह बराबर क्या होगा, दो। डिफरेंस का मतलब होता है अंतर, ठीक है, ये चीज समझिएगा सभी स्टूडेंट, अच्छे से देखिए। तो छह और आठ का अंतर दोस्तों क्या होगा, आठ में से छह घटाएंगे दो। समझने का प्रयास करिए सभी स्टूडेंट। अब यहीं पे कटा लीजिए, गुना नहीं करना है। देखिए दो तिहाई छह, तीन बटे चौबीस, दोनों मिलके टैंक को कितने घंटे में भर देंगे बताइएगा सभी स्टूडेंट, टंकी को कितने घंटे में भरेंगे, चौबीस घंटे। आंसर आ रहा है, बहुत अच्छे। हाँ, जितने भी स्टूडेंट फॉर्मूला बता रहे हैं एक्स वाई बटा एक्स डिफरेंस वाई, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, वेरी गुड। हाँ, तो एग्जाम में क्वेश्चन आए ऐसे तो डायरेक्ट ये वाला मेथड लगाइए, एलसीएम नहीं लेना है। जब कभी भी दो का आए तो आप एक्स वाई वाला मेथड लगा सकते हैं, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, अच्छे से देखिए सभी स्टूडेंट, नोट जरूर करिए और समझते हुए चलिए। हाँ, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा सभी स्टूडेंट, अच्छे से देखना है। Question number five, question number five है, दो नल, ध्यान दीजिए, ए और बी किसी टंकी को क्रमशः 10 घंटे और 12 घंटे में भर सकते हैं, जबकि एक तीसरा नल सी भरी टंकी को 60 घंटे में खाली कर सकता है। यदि तीनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो संपूर्ण टंकी कितने घंटे में भर जाएगी? सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे। हाँ देखिए, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, यहाँ पे ज्यादा कुछ नहीं करना है। दो नल है ए और बी, किसी टंकी को क्रमशः 10 घंटे और 12 घंटे में क्या कर सकते हैं, भर सकते हैं, जबकि एक तीसरा नल सी भरी टंकी को 60 घंटे में क्या कर सकता है, खाली। दो भरने का काम कर रहे हैं, एक खाली करने का काम कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे बोल रहे हैं यदि तीनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो संपूर्ण टंकी कितने में भरेगी। तो जब दो भरने का काम कर रहे हैं, एक खाली करने का, तो कैसे भरेगा, ध्यान दीजिएगा। भरने के लिए क्या करना पड़ेगा मैं आपको बता रहा हूं, ज्यादा कुछ नहीं करना है। तीन नल है दोस्तों, ए बी और सी। ए दोस्तों कितने में, 10 घंटे में। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे। बी कितने घंटे में दोस्तों, 12 घंटे में। और सी दोस्तों क्या कर रहा है, सी 60 घंटे में। ये सी क्या कर रहा है, माइनस कर रहा है, और ये दोनों क्या कर रहे हैं, प्लस कर रहे हैं। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। अब देखिए 10, 12 और 60, ध्यान दीजिए 10, 12 और 60। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। 10, 12 और 60 का एलसीएम क्या होगा, 60 होगा। 10 छके 60, 12 पच्चे बारह पच्चे साठ, ठीक है। हाँ, तो एलसीएम क्या हो जाएगा इसका, 60 हो जाएगा। ये 10 घंटे में क्या कर रहा है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, 10 घंटे में भर रहा है तो एक घंटे में कितना होगा, 10 छक्के 60, 60 को 10 से भाग करेंगे यानी 6 लीटर प्रति घंटा, तभी 10 घंटे में फुल टंकी हो जाएगी। 12 पच्चीस साठ, 60 को 12 से भाग करेंगे यानी ये 5 लीटर प्रति घंटा भरेगा, तभी 12 घंटे में क्या होगी, टंकी फुल हो जाएगी। समझिए सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, ये 60 एकम 60, एक घंटे में 1 लीटर खाली करेगा तभी ये खाली होगी। और ये जो है ना दोस्तों माइनस है, ध्यान दीजिएगा, यहां पे बोल रहे हैं ना सी भरी टंकी को 60 घंटे में खाली, जो खाली कर रहा है तो क्या कर रहा है, माइनस कर रहा है। ये चीज समझिए आप सभी स्टूडेंट। तो रिजल्ट इसका क्या आएगा, प्लस सिक्स प्लस फाइव और माइनस वन। तो प्लस को जोड़ेंगे, छह पांच ग्यारह, ग्यारह में से एक जा दस, रिजल्ट क्या आएगा दस। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, रिजल्ट क्या आएगा दस, यानी एक घंटे में तीनों मिलके कितने लीटर भरेंगे, दस लीटर। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, हाँ सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, तीनों मिलेंगे तो रिजल्ट क्या आ रहा है ये देखना है। दो तो भरने का काम कर रहे हैं, एक खाली करने का, तो मिलेंगे तो क्या आएगा रिजल्ट, दस लीटर प्लस होगा। टंकी कितने की है दोस्तों, साठ लीटर की है, ठीक है। दस लीटर भर रहा है प्रति घंटा, तो साठ लीटर भरने के लिए कितना घंटा लगेगा, दस छके साठ, छह घंटा, यही आंसर हो जाएगा। जितने भी स्टूडेंट का छह घंटा आंसर आया, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। बस आपको ध्यान क्या देना है, आपको अच्छे से समझना है, ठीक है, कि भरने वाला है तो प्लस होगा और जो खाली करने वाला है माइनस होगा। एलसीएम निकालना है, करना है। एलसीएम मेथड आसान होता है, ये वाला मेथड आप अप्लाई करिए, बहुत जल्द हो जाएगा। हाँ, दोस्तों उम्मीद करते हैं आज की क्लास आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगा होगा, सारे क्वेश्चन बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। किसी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट है तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, उस क्वेश्चन को दोबारा हम समझा देंगे। वैसे यहाँ पे आप लोगों को डाउट एक भी परसेंट की नहीं होनी चाहिए, क्योंकि सारी चीजें हम एकदम basic से जीरो लेवल से चैप्टर बाय चैप्टर क्लियर करते हुए चल रहे हैं। बस आप लोगों को तैयारी करना है, मन लगा के पढ़ना है। और साथ ही साथ अगर आप किसी अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आप लोगों को बता दें, एग्जाम की संपूर्ण तैयारी हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के लिए कराई जा रही है SSC MAKER के ऐप पे। तो आप सभी लोग SSC MAKER का ऐप Download कर लीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कमेंट बॉक्स में भी है। हम आपको बता दें, अगर आप SSC CGL 2022 एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आरंभ बैच चल रहा है, SSC GD 2022 के लिए फौजी बैच चल रहा है, SSC CHSL 2022 के लिए आपके लिए चल रहा है श्योर सिलेक्शन बैच, SSC MTS 2022 के लिए भी श्योर सिलेक्शन बैच चल रहा है। तो इन सभी एग्जाम की तैयारी या अन्य किसी अन्य एग्जाम की भी आप तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी SSC MAKER ऐप पे क्लासेस चल रही हैं। और सभी की सभी जो भी क्लासेस होती है SSC MAKER के ऐप पे वो जीरो लेवल से, basic से और चैप्टर बाय चैप्टर चल रही है। और कम फी में आप लोगों को बेहतर कंटेंट दिया जा रहा है जिसे आप पढ़ के हंड्रेड परसेंट अपना सिलेक्शन सुनिश्चित कर सकते हैं। अगर आप सिर्फ Maths पढ़ना चाहते हैं तो Maths के लिए भी क्लासेस एकदम basic से चली हुई है। यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए क्लासेस चली हुई है स्पेशल बैच, जिसमें आपकी यूपी पुलिस कांस्टेबल की सभी आपकी जो सिलेबस में सब्जेक्ट है पूरा बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर किया गया है। और हम आपको बता दें, अगर आप कंप्लीट math और रीजनिंग की कोर्स लेना चाहते हैं तो वो भी चला हुआ है SSC MAKER के ऐप पे। और हम आपको बता दें, SSC MAKER का आप सभी लोग एग्जाम प्रिपरेशन जो ऐप है इसको आप सभी लोग क्या करेंगे, पहले तो आप लोग Download कर लेंगे, ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए मोबाइल में और इससे जुड़ जाइए। और आगामी किसी भी एग्जाम की आप तैयारी करेंगे तो आप एक बार ऐप पे विजिट करेंगे, देखेंगे उन सभी एग्जाम की बहुत ही शानदार तरीके से और जबरदस्त टीम के साथ आपकी तैयारी कराई जा रही है। तो आप लोग क्या करें, अभी SSC MAKER का ऐप Download कर लीजिए, जुड़ जाइए और मन लगा के तैयारी करिए और अपना सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट सुनिश्चित करिए। Thank you.